नमस्कार, मैं जतन सिंह और आप देख रहे हैं Churu Jhalak. इस समय मैं sidhmukh में rj49agriclass में खड़ा हूं इस समय, और जितने भी युवा साथी, जितने भी बच्चे जो आज लाइब्रेरी ज्वाइन करना चाहते हैं और ट्यूशन कहीं लेना चाहते हैं, पढ़ रहे हैं वो, चाहे वो कौन सी भी क्लास में हो, और वो एक अच्छा ऐसा माहौल देखना चाह रहे हैं जहां पर कोई शोर शराबा ना हो, आस में आसपास में कोई ट्रैफिक की आवाज़ नहीं आती हो, एक ऐसा माहौल जहां पर कहीं ना कहीं उनके पढ़ाई में व्यवधान पैदा ना हो। तो इसलिए इस जगह से अच्छी कोई जगह नहीं है sidhmukh में, जहां तक मैं मेरी जानकारी है। लेकिन आज यहां के एक एक विजुअल आपको दिखाऊंगा। ये मेरे पास रमेश भाई हैं, इनसे जानकारी लूंगा और तमाम उन साथियों तक मैं पहुंचाने की कोशिश करूंगा जो इसकी खोज में है। वो राजगढ़ और sidhmukh है, वो अलग-अलग जगह जा रहे हैं लेकिन सही जगह उनको नहीं मिल पा रही है। तो आप Churu Jhalak देख रहे हैं, सही जगह खड़ा हूं इस समय मैं। जिस प्रकार की जगह, जिस प्रकार की लाइब्रेरी, जिस प्रकार की क्लासेज आप देखना चाहते थे, सेम उसी जगह। जी हाँ, एड्रेस भी बताऊंगा, मोबाइल नंबर भी बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, लेकिन उससे पहले राकेश भाई नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब, नमस्कार।
रमेश जी, सॉरी, माफी चाहूंगा रमेश जी, नमस्कार।
कोई बात कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
मैं ये कहना चाहता हूँ आपको, जिस प्रकार से आपकी शुरुआत हुई है sidhmukh के अंदर, बच्चे आपके पीछे खड़े हैं फिलहाल। ट्यूशन की बात करूं तो कहाँ से, कौन सी क्लास से शुरू होकर कहाँ तक के बच्चों को तो पढ़ाया जाता है?
सबसे पहले रतन भाई का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने हमारी कोचिंग में आकर और ये प्रोत्साहन दिया बच्चों को। मैं बताना चाहता हूँ कि आपके गांव sidhmukh में हमने जो कोचिंग शुरू की है वो जो बोर्ड की क्लासें होती है पाँचवीं, आठवीं, दसवीं और बारहवीं के जो बच्चे होते हैं, आर्ट, कॉमर्स, फिजिक्स जो भी उन्होंने सब्जेक्ट ले रखे हैं वो यहाँ आ सकते हैं। उनका हर संडे को टेस्ट होता है, हर संडे को टेस्ट लेते हैं, ओ एम आर भी टेस्ट होता है। बड़ी भर्तियों के जो बच्चे होते हैं जैसे reet की तैयारी कर रहे हैं कोई बच्चे, एग्रीकल्चर के सुपरवाइजर के हैं, जेट के हैं, वो भी आ सकते हैं। सबके यहाँ बेंच है और जो बच्चे मतलब बेंच जिन्होंने ले रखा है उनके लिए लाइब्रेरी की सुविधा फ्री है।
अच्छा, आ, सबसे बड़ी बात इन्होंने बताई, जो यहाँ पर ट्यूशन कर रहा है उसके लिए लाइब्रेरी फ्री है। हालांकि आपने कई जगह लाइब्रेरी की फीस भी अदा की अगर कर भी रहे होंगे, लेकिन rj49agriclass के अंदर ये सुविधा आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी। और इनके साथ में आ, इनके सहयोगी हैं जो बच्चों को पढ़ाते हैं। आप आइए, नजदीक आइए। आपका नाम क्या बता दीजिए हमारे दर्शकों थोड़ा।
मेरा नाम अमित कुमार है जी। मैं यहाँ पर मैथ सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ।
अच्छा, मैथ पढ़ाते हो।
हाँ जी।
अच्छा, अब कितने दिन हो गए आपको यहाँ से ज्वाइन किए हो? यहाँ एक महीना होगा।
मेरे को एक महीना हो गया। हाँ।
अभी कैसा लग रहा है आपको, बच्चे आ रहे हैं, कैसा एक्सपीरियंस है फिलहाल आपका देखने में?
मेरा एक्सपीरियंस ये है कि लगभग हर प्रतिदिन बच्चे बढ़ रहे, बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है।
बढ़ती जा रही है।
हाँ।
ये देखिए छोटे छोटे बच्चे भी हैं, बाकी यु, पीछे युवा भी साथी हैं जो हैं बच्चे पढ़ रहे हैं। इनसे पूछेंगे कौन सी क्लास में आप?
एट्थ।
एट। आप?
नाइन्थ।
आप?
टेंथ।
टेंथ। ये बढ़ते जा रहे हैं। आप फिर शायद में कौन सी में हो?
सातवीं।
सातवीं में आ गए। अब पीछे बच्चे आप कौन सी में हो?
ट्वेल्थ।
कुछ बच्चे अभी आप कौन से में हो?
टेंथ।
कितने दिन हो गए आपको यहाँ पर आते हुए?
एक महीना हो गया।
एक महीना हो गया। आपको भी एक महीना हो गया। पीछे जाते एक बार बात करते हैं उनसे भी। आपको कितने दिन हो गया पर आते हुए?
लगभग पाँच चार दिन।
अच्छा पाँच। आपको?
पाँच चार दिन।
देखिए मेरी बात सुनिए, जिस प्रकार का क्लासेज का लाइब्रेरी की बात करूं मैं तो आ, जिस प्रकार कई बार हाईवे के नज़दीक होना या सड़क के किनारे होना या फिर एक भीड़ भाड़ इलाका जो होता है वहाँ पर बाहर से आवाज़ें वगैरह आती हैं, यहाँ का माहौल कैसा है?
यहाँ का माहौल एकदम साइलेंट है, ज़्यादा आवाज़ें भी नहीं आती, आराम से पढ़ सकते हैं।
ये देखिए, यही चीज़ मैं आपको बताना चाहता था। और ये इस चीज़ में लाइब्रेरी हो चाहे वो ट्यूशन हो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यही होती है। और यही चाहिए हमें कि हम घर से उठ के क्यों आते हैं लाइब्रेरी में, हम हमारे घर पे भी तो पढ़ाई कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते घर पर पढ़ाई? क्योंकि वहाँ पर है आ, अपने माता पिता भी रहते हैं, बच्चे भी रहते हैं, भाई बहन भी रहते हैं, तो कहीं ना कहीं एक कमरे में हम जाके बैठ भी जाएँ तो बाहर है कुछ ना कुछ आवाज़ें आती रहती है। सिर्फ उसी को इग्नोर करने के लिए उस जो वॉइस है बाहर की जो अनचाहे आवाज़ें आती हैं उन्हीं हमें इग्नोर करना है, इसलिए हम लाइब्रेरी ज्वाइन करते हैं। और वो लाइब्रेरी ज्वाइन करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि सही एक सटीक जो लोकेशन है वो लाइब्रेरी कहाँ पर है फिलहाल। तो आप अपने नज़दीकी शहर sidhmukh में जाइए, देखिए। लेकिन मेरा कहना है कि rj49 library जो है, rj49 agriclass है, उसमें भी आप आकर विजिट करके जरूर देखिए, माहौल यहाँ का कैसा है वो भी देखिए। एक आगे सोलह सितंबर को एक कार्यक्रम भी यहाँ पर है, उसके बारे में थोड़ी जानकारी लेना चाहेंगे। तमाम युवा साथी दे, जो देख रहे हैं वो जरूर इस वीडियो को अंत देख देखें, वो आपके काम आने वाली चीज़ है। सोलह तारीख को एक कंपटीशन बताया जा रहा है, किस का है?
जी रतन भाई, सोलह तारीख को जो सोलह सितंबर को एक एग्ज़ाम रखा गया है, जो इस गांव के sidhmukh के जो बच्चे हैं या बाहर से भी जो इस वीडियो को देख पाएंगे, तो मैं उन तक ये खबर पहुंचाना चाहता हूं कि सोलह सितंबर को एक मतलब मेगा टेस्ट रखा गया है। मेगा टेस्ट के हिसाब से जो आठवीं नौवीं के बच्चे हैं उनका एक अलग टेस्ट होगा, दसवीं बारहवीं के बच्चों का एक अलग टेस्ट होगा, और जो बच्चे हाई लेवल की जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जैसे सेकंड ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड या फिर reet वगैरह जो भी मतलब कंपटीशन के बच्चे तैयारी कर रहे हैं, तो उनकी एक ओ एम आर विद टेस्ट होगा।
जी।
और उस टेस्ट में जो मतलब सुपर जो रहेगा, जिनका रैंक रहेगी एक से पाँच तक, उन बच्चों को मतलब एक्स्ट्रा हम मतलब क्या है फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी है हमारे से बनेगा वो देंगे उनको। और फीस की जो है वो भी उनमें डिस्काउंट किया जाएगा कि ये बच्चे टॉपर हैं, इनके हिसाब से इनकी फ़ीस में जो छूट रखी जाएगी। तो उसका शेड्यूल जो है वो हमने डाल रखा है और हमारे कोचिंग के अंदर है, मतलब जो भी है वो उनको बता दिया जाएगा। कोचिंग के बच्चों को तो हम बताते ही हैं। तो सभी विद्यार्थियों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो भी बच्चे घर में मतलब कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो वो उस टेस्ट में भाग लें।
बहुत बड़ी बात है, इन्होंने कही कि सोलह तारीख को, जी हाँ मैं बता देता हूँ, सोलह तारीख को है वो यहाँ पर कंपटीशन का एक आ, जो टेस्ट होगा, जिसमें जो एक से लेकर पाँच नंबर तक बच्चे आएंगे उसको कहीं ना कहीं है फीस के अंदर आ, इनकी तरफ से विशेष छूट दी जाएगी और लाइब्रेरी की छूट तो है ही। इसके बाद मैं कैमरामैन कहूँगा थोड़ा कैमरा घुमा दीजिए, एक बार माहौल दिखा देता हूँ मैं लाइब्रेरी का। ये देखिए आ, किस प्रकार से ये बाहर का है, ये बाहर का जो मैं प्रांगण है वो दिखा रहा हूँ फिलहाल। साफ सफाई देख लीजिए, माहौल देख लीजिए, आसपास का क्षेत्र भी दिखाऊंगा। यहाँ पर आबादी बस्ती है और घर जो है आबादी बस्ती के अंदर ही है, यानी हालांकि यहाँ पर कोई शोर शराबा नहीं है। पीछे एक बार कैमरा करके घुमा दे तो व्यवस्थाएं हैं वो भी मैं विजुअल में दिखाने की कोशिश है वो आपको करूंगा। बड़ा साफ सुथरा है, पानी की अच्छी व्यवस्था है, आपको पानी भी देखिए अच्छा।
पानी के लिए कुंड बना हुआ है, सब व्यवस्थाएं हैं वो एक से एक बढ़कर हैं और कहीं ना कहीं इसी की तलाश है युवाओं को थी और आज युवा है वो वीडियो देख रहे हैं। तो मेरा कहना है कि आपको अच्छा वीडियो लगा हो तो विजिट करने जरूर आइए। देखिए बच्चे हैं, आ, देख सकते हैं, इनसे भी पूछने का प्रयास करेंगे हम आ, कि किस विषय की तैयारी है वो कर रहे हैं, पढ़ाई है वो कौन सी कर रहे हैं। यहाँ पर आपका नाम क्या है,
मेरा नाम नवीन कुमार है।
किस चीज़ की तैयारी कर रहे हो आप?
मैं ट्वेल्थ क्लास की अभी तैयारी कर रहा हूँ, साथ में एनडीए की तैयारी कर रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका, जहाँ टीचर्स ने आपको पढ़ाया है?
यहाँ का स्टाफ बहुत अच्छा है, फ्रेंडली स्टाफ है, बढ़िया नेचर वगैरह, अच्छा वातावरण है और एनडीए के एनडीए से रिलेटेड सभी क्वेश्चन के बारे में बताते हैं, मैथ अच्छे पढ़ाते हैं, सभी सब्जेक्ट के लिए अच्छी यहाँ पे सुविधा है।
देखिए सुविधा के बारे में बात करूं और पढ़ाई के मामले में बात करूं तो अच्छी बता रहे हैं। आपका क्या नाम है?
सचिन।
सचिन भाई, आप क्या, क्या, क्या करना क्या कर रहे हैं इधर, कौन सी पढ़ाई कर रहे हैं?
मैं एग्री एग्रीकल्चर की ट्वेल्थ।
क्या लग रहा है, शिक्षक अच्छा पढ़ा रहे हैं आपको?
अच्छा पढ़ा रहे हैं सभी टीचर्स।
कितना टाइम पढ़ाते हैं?
तीन घंटे।
तीन घंटे पढ़ाते हैं।
हाँ।
दिमाग में फिट हो बराबर है?
हाँ बिल्कुल।
<laughs> हाँ, थे क्या तैयारी करो रहे?
मैं एनडीए की।
एनडीए की।
हम्म।
अच्छा अच्छा, जो शिक्षक पढ़ाने लग रहा है भाई एकदम जितना पढ़ावा है तो भाई एकदम दिमाग में सेट हो जाएगा, रट्टा मारो है?
एकदम दिमाग में जाए, एकदम बढ़िया।
<laughs> सेट हो जाए, रट्टा मारो को नहीं ना?
हाँ, रट्टा मार को नहीं, बढ़िया तरीकों पढ़ाते हैं।
हाँ अच्छा, बढ़िया तरीकों देख लो तो बढ़िया तरीकों है पढ़ाई होने लग रही है।
हम्म।
और बच्चा थारो के नाम है?
रोहित।
रोहित, थारो के पढ़ाई हो रहे
पढ़ाई एकदम बढ़िया है, सही है।
के चीज की तैयारी करो थे?
एनडीए की में।
एनडीए करो, हाँ। सब एनडीए की तैयारी करने लग रहे हैं। और बच्चा है आन भी पूछांगा, अपनों के नाम है?
पंकज।
पंकज, क्या चीज की तैयारी करो?
मैं कक्षा टेंथ का लड़का हूँ।
टेंथ। अच्छा अच्छा, आप कौन सी क्लास में?
मेरा नाम मयंक है, मैं कक्षा दस का छात्र हूँ। मैं।
बिल्कुल बिल्कुल, ये देखो पहली चोट है ना, अपन यही बतावा है कि आपनो जो इंट्रोडक्शन है वो हमेशा अच्छी तरीके से दो। आन सही बताई कि मेरा नाम मयंक है और मैं कक्षा दस का छात्र हूँ, बहुत अच्छो। और ये बच्ची अपने थारो क्या नाम है?
मेरा नाम तमन्ना है, मेरे पिताजी का नाम विनोद कुमार है। मुझे ट्यूशन कोचिंग सेंटर आते समय एक घंटे का, दो घंटे का टाइम दिया जाता है। मैं यहाँ पर science और मैथ सब्जेक्ट दोनों करती हूँ। धन्यवाद।
ये देखिए science और मैथ दोनों करते हैं ये बच्चे। देखिए छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे हैं और ये यहाँ पर है पढ़ाई कर रहे हैं। इन ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर है अनुभव इनका अच्छा रहा है और जो टीचर्स हैं वो भी अच्छी तैयारी यहाँ पर करवा रहे हैं। ये देख लीजिए आप, और ये वो जगह है जहाँ पर आपको विजिट करना है। देखिए खुला माहौल देख लीजिए, मैंने पहले भी इस वीडियो में दिखाने का प्रयास किया था। ये देखिए साफ सुथरा, और यहाँ पर आबादी बस्ती में दिखाऊं तो पास में ही आबादी बस्ती है, लेकिन यहाँ पर कोई शोर शराबा वगैरह कुछ भी नहीं है। ये तस्वीरें राजगढ़ की हैं, सॉरी ये तस्वीरें sidhmukh की हैं और rj49agriclass की हैं। ये देख लीजिए आप तस्वीरें, और ये छोटे-छोटे बच्चे जो यहाँ पर तैयारी करते हैं, पूरा स्टाफ यहाँ पर ये देख लीजिए आप, तमाम वो स्टाफ है, ये देख लीजिए आप। और मैं तो आपको कहना चाहूँगा कि एक बार यहाँ पर जरूर विजिट आप करें।